हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, क्या आप लोगों ने Mujhse Shaadi Karogi Film देखी है? अरे नहीं नहीं बाबा, मैं आप लोगों से शादी करने के लिए नहीं कह रही हूँ, पर मैं उस फिल्म का एक बहुत फेमस डायलॉग है उसकी बात कर रही हूँ। डायलॉग कुछ इस तरह है। देख समीर, मेरी माँ कहती है गुस्सा प्यार का दुश्मन है, जिसके काबू में गुस्सा नहीं रहता उसके काबू में कुछ नहीं रहता। अब तो ये सीन आप सबको याद आ गया होगा, ठीक कह रही हूँ ना मैं? गुस्सा, लगभग हम सभी लोगों को गुस्सा आता है, पर सबसे ज्यादा जरूरी बात यह है कि हमें गुस्सा क्यों आता है। गुस्सा भले ही दो सेकंड का क्यों ना हो, लेकिन गुस्सा करने वाला इंसान ये भूल जाता है कि उसके गुस्से से क्या नुकसान हो सकता है, इसका कोई भी मापदंड नहीं है। तो चलिए आज इसी गुस्से पर मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। ये कहानी है एक छोटी सी लड़की की जिसे बहुत गुस्सा आता था, और गुस्से में वो ये नहीं देखती थी कि उसके सामने कौन है, उसके माता-पिता हैं, उसके बड़े भाई-बहन हैं, कौन है, बस जो उसके मुंह में आता था वो गुस्से में बोल देती थी। कई बार तो ऐसा भी हुआ कि वो गुस्से में चीज़ें तक उठा के फेंक देती थी, तोड़ देती थी चीज़ों को, अपनी किताबों तक को फाड़ देती थी। उसके माता-पिता उसकी इस बात से बहुत परेशान थे। उन्हें ये समझ ही नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्या करें जिससे उनकी बेटी का गुस्सा शांत हो जाए, वो ऐसा क्या करें जिससे वो गुस्सा ना किया करें। वो बहुत परेशान थे। उन्होंने हर तरीका अपना के देख लिया था, साम दाम दंड भेद, हर चीज़ वो करके देख चुके थे। फिर एक दिन उसकी माँ ने उसकी ट्यूशन टीचर से इस बारे में बात की, क्योंकि एक ट्यूशन टीचर ही थी जिसकी बात वो लड़की सुनती थी। उस ट्यूशन टीचर ने उस लड़की की माँ की पूरी बात सुनी और कहा, आप चिंता ना करें, कुछ ही दिनों में इस लड़की का गुस्सा धीरे-धीरे गायब हो जाएगा। उसकी माँ ने सोचा कि वैसे भी हम हर तरह से कोशिश करके देख चुके हैं, पर उनकी बेटी का गुस्सा कम नहीं हो पा रहा, तो क्यों ना इस बार ट्यूशन टीचर की ही बात मान ली जाए। उस लड़की की माँ ने ट्यूशन टीचर की बात मान ली। अगले दिन जब ट्यूशन टीचर उसे पढ़ाने आई, तब ट्यूशन टीचर ने उससे कहा कि आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे, बल्कि आज हम एक खेल खेलेंगे। ये सुनकर वह लड़की बहुत खुश हुई। उस टीचर ने लड़की को अपने साथ लिया और उसी घर की एक दीवार के पास जाकर खड़े हो गए। अब टीचर ने उस लड़की से कहा कि खेल ये है कि अब तुम्हें जब भी गुस्सा आए तो तुम यहाँ आकर इस दीवार पर एक कील गाड़ देना।
उस लड़की ने अपनी टीचर से पूछा कि टीचर, ऐसा करने से क्या होगा? तो उसकी टीचर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि जब तुम अपना ये खेल ख़त्म करोगी तब तुम्हें एक प्राइज़ मिलेगा। और ये बात सुनकर लड़की और भी खुश हो गई। अब उस लड़की ने वैसा ही किया जैसा उसकी ट्यूशन टीचर ने कहा था। अब जब भी उस लड़की को गुस्सा आता, वो जाती और उस दीवार पर एक कील गाड़ देती। जैसा कि उस लड़की को बहुत गुस्सा आता था तो पहले ही दिन उस दीवार पे उसने दस से भी ज़्यादा कीलें गाड़ दी। उस लड़की को कील गाड़ने के लिए बार बार उस दीवार के पास जाना पड़ता था। तो उस लड़की ने ये सोचा कि जितनी मेहनत मैं कील गाड़ने में लगा रही हूँ, उससे कम मेहनत में मैं अपना गुस्सा कंट्रोल कर सकती हूँ। और फिर लड़की ने ऐसा ही किया। अगले दिन कुछ कीलें कम लगी, फिर उससे अगले दिन कीलें और कम हो गई, फिर उसके अगले दिन कीलें और कम हो गई। इसी तरह से हर दिन कील कम से कम कम से कम होती गई। फिर एक दिन ऐसा भी आया कि उस लड़की को एक भी बार गुस्सा नहीं आया, तो उसने उस दीवार पर एक भी कील नहीं लगाई। यह देखकर वो बहुत खुश हुई। ये देखकर वह खुशी खुशी अपनी टीचर के पास गई और उसने अपनी टीचर से कहा कि देखो मैम, आज मैंने एक भी कील नहीं गाड़ी है, क्योंकि आज पूरे दिन में मैंने एक बार भी गुस्सा नहीं किया है। उस टीचर ने उस लड़की की पीठ थपथपाते हुए उसे शाबाशी दी और उसी दीवार के सामने जाकर खड़े हो गए। फिर टीचर ने उस लड़की से कहा कि खेल अभी यहाँ ख़त्म नहीं हुआ है, अब तुम्हें क्या करना है कि जिस भी दिन तुम्हें गुस्सा ना आए तो उस दिन के एंड में यहाँ आकर इस दीवार से एक कील निकाल देना। अब लड़की ने वैसा ही किया जैसा उसकी टीचर ने कहा था। क्योंकि कीलें बहुत ज़्यादा थी तो उसे थोड़ा ज़्यादा वक्त लग गया इन कीलों को निकालने में। फिर एक दिन ऐसा भी आया कि उस दीवार पर एक भी कील नहीं बची। यह देखकर वह लड़की बहुत खुश हुई। इसी खुशी में वह दौड़ी दौड़ी अपनी टीचर के पास गई और उसने टीचर से कहा कि देखो मैम, इस दीवार पर अब एक भी कील नहीं है। उसकी टीचर लड़की के साथ दीवार के पास जाकर खड़ी हो गई और उसने देखा कि सच में दीवार में एक भी कील नहीं थी। उस टीचर ने उस लड़की को उसकी फेवरेट चॉकलेट दी और कहा कि ये है तुम्हारा प्राइज़, और वह लड़की बहुत खुश हो गई। फिर उसकी टीचर ने उस लड़की से कहा कि तुम ध्यान से देखो, क्या तुम्हें इस दीवार में कुछ नजर आ रहा है? उस लड़की ने कहा, नहीं मैम, सारी कीलें तो मैंने निकाल दी, इस दीवार में तो अब कुछ भी नहीं है, कोई कील नहीं है। ये सुनकर उसकी टीचर ने कहा, एक बार फिर से देख लो, क्या पता तुम्हें इस दीवार में कुछ नजर आए। उस लड़की ने फिर से दीवार की ओर देखा, तब उसे उन कीलों के निशान नजर आए। अब जब लड़की को उन कीलों के निशान नजर आ गए, तब उसकी टीचर ने उससे कहा, जैसे तुमने इस दीवार में कील गाड़ी, अब तुम इस कील को तो निकाल सकती हो, लेकिन उसके निशान को नहीं मिटा सकती। ठीक ऐसा ही होता है जब तुम गुस्सा करती हो। जैसे ही तुम गुस्सा करती हो अपने माँ बाप पर या अपने बड़ों पर या किसी पर भी, तो उनके दिल को चोट पहुंचती है, उन्हें दर्द होता है और उनके दिल पर निशान छूट जाता है।
उस निशान को तुम चाहकर भी नहीं मिटा सकते, फिर चाहे तुम उनसे जितनी बार मर्जी माफ़ी मांग लो। ये सुनकर उस लड़की को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो रोने लगी। वो भागकर अपनी मम्मा के पास गई और अपनी माँ को गले से लगा लिया और कहा, माँ मुझसे गलती हो गई, मैं आगे से ऐसा कभी नहीं करूँगी, मैं आगे से कभी गुस्सा नहीं करूँगी। अब मैं जान गई हूँ कि मैंने क्या गलती की है। और उस दिन के बाद उस लड़की ने फिर कभी दोबारा गुस्सा नहीं किया। चलो दोस्तों, मेरी कहानी तो यहाँ पूरी हुई, अब तुम्हारी बारी। बताओ तुम सबने इस कहानी से क्या सीखा? इस कहानी से हमने सीखा कि जब हम गुस्सा करते हैं तो जाने अनजाने हम हमारे अपनों को ही चोट पहुंचाते हैं। जब हमें इस बात का एहसास होता है तब तक शायद बहुत देर हो चुकी होती है। हम उनसे माफ़ी तो मांग सकते हैं, लेकिन जो हमने उनको चोट दी है हम उनके निशान मिटा नहीं सकते। अगली बार जब भी आपको गुस्सा आए तो एक गहरी सांस लीजिए, दो मिनट तक बिल्कुल चुप रहिए और चाहें तो कुछ मीठे गीत भी सुन सकते हैं। चलो दोस्तों, मेरा जाने का समय हो गया, मैं चलती हूँ। अगली बार फिर मिलूंगी कुछ नई कहानियों के साथ, कुछ नई बातों के साथ, कुछ नई सीख के साथ। तब तक तुम सब अपना ध्यान रखना। शब्बा खैर।